दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि pm kisan samman nidhi yojana के पोर्टल से दो करोड़ किसानों को हटाया गया है। मतलब दो करोड़ किसानों को अब pm kisan samman nidhi yojana का लाभ नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड, आप जल्द से जल्द चेक कर लीजिए कि कहीं वो दो करोड़ किसानों में से आपका भी नाम तो नहीं है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपको pm kisan samman nidhi yojana का लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया डॉट कॉम की तरफ से एक आर्टिकल लिखा गया है। इसमें लिखा गया है pm kisan samman nidhi yojana pm Kisan पोर्टल से हटाए गए दो करोड़ से अधिक किसान, कहीं आप भी तो नहीं शामिल, देखें पूरी लिस्ट। तो इसके बारे में पूरा जानकारी यहाँ पे ले लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिखा है, इस समय pm Kisan पोर्टल में योजना का लाभ लेने वालों किसानों की संख्या नौ करोड़ संतानवे लाख के आसपास रह गई है। और उसके नीचे थोड़ा सा आते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं मोदी सरकार ने किसानों के खाते में pm kisan yojana की सातवीं किस्त भेजना शुरू कर दिया है, लेकिन केंद्र सरकार ने अब फर्जी तरीकों से योजना का लाभ उठाने वालों पर नकेल कसना भी शुरू कर दिया है। मोदी सरकार किसानों को हर साल छह हजार रुपए की आर्थिक मदद देती है। सरकार की तरफ से किसानों को हर चार महीने में दो हजार रुपए की किस्त के माध्यम से भेजा जाता है। सातवीं किस्त एक दिसंबर दो हज़ार बीस से आनी शुरू हो गई है, लेकिन इस बार योजना का लाभ लेने वाले किसानों की संख्या पहले से काफी कम हो गई है। इस समय pm Kisan पोर्टल में योजना का लाभ लेने वालों की संख्या नौ करोड़ संतानवे लाख के आसपास रह गई है, जबकि कुछ दिन पहले तक यह संख्या ग्यारह करोड़ के करीब थी। तो फ्रेंड, यहाँ पे यही बात यहाँ पे खुल के आई है कि पहले ये संख्या ग्यारह करोड़ किसानों की थी, अब यहाँ पे नौ करोड़ संतानवे लाख के आसपास रह गई है। इसका मतलब साफ है कि कुछ किसानों को यहाँ से रिमूव कर दिया गया है, मतलब हटा दिया गया है। अब उनको pm kisan samman nidhi yojana का लाभ नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आते हैं और यहाँ पे लिखा है, जानकारी के मुताबिक कई राज्यों में किसानों के फर्जी तरीकों से योजना का लाभ लेने की खबरें सामने आई थी, जिसके बाद सरकार ने ऐसे किसानों से रिकवरी करना शुरू कर दिया था जो इस योजना के पात्र नहीं थे। अभी तक ऐसे मामलों में सबसे ज्यादा केस महाराष्ट्र, एमपी और यूपी से सामने आए हैं। माना जा रहा है कि रिकवरी के डर से कई राज्यों में फर्जी एंट्री करने वाले किसानों ने अपना नाम हटा लिए हैं, जबकि लाखों किसानों को उनके गलत डेटा के कारण पोर्टल से हटा दिया गया है। तो फ्रेंड, इसके पहले मैं आपको बता दूं कि बिहार में रिकवरी का वहां पे ऑप्शन आ गया है कि जो लोग फर्जी तरीके से पैसा लिए थे pm kisan samman nidhi yojana का, उनको फिर से रिकवर करना होगा, मतलब फिर से सरकार को पैसा वापस करना होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कई किसानों को अभी तक pm kisan samman nidhi yojana की सातवीं किस्त का पैसा नहीं पहुंचा है। हो सकता है आप भी ऐसे लोगों की लिस्ट में शुमार हो कि जिन्हें पोर्टल से रिमूव किया गया हो। पोर्टल से हटाने का एक कारण गलत जानकारी और डेटा का अपडेट न होना भी है। इसलिए अगर आप इस योजना के नियमानुसार पात्रता रखते हैं तो एक बार अपने डेटा को जरूर चेक करें। तो फ्रेंड यहाँ पे ये बोल रहा है कि आप अपना डेटा जरूर चेक कर लीजिए कि आपका वहां पे दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। तो फ्रेंड चलिए मैं आपको अब चेक करके बताता हूं कि किस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि कहीं आपका भी रिमूव तो नहीं हो गया है। तो चलिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूं। तो चेक करने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना होगा। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे pm Kisan लिख सकते हैं। pm Kisan samman nidhi yojana के पोर्टल पे आ जाइएगा। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से क्लिक करके आप यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक कर देना होगा। बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर, अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर। लेकिन फ्रेंड यहाँ पे बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि बेनिफिशियरी, हाँ बेनिफिशियरी स्टेटस तो सब लोग चेक कर लेते हैं, लेकिन फ्रेंड यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या चीज़ आपको चेक करना है। तो यहाँ पे आप अपना Aadhaar number, account number, mobile number डाल के चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर डाल दे रहा हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर डाल दिया। उसके बाद गेट डाटा पर क्लिक कर दे रहा हूँ। तो गेट डाटा पे क्लिक कर दिया। गेट डाटा पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे शो हो जाएगा। इसे मैं रोटेट कर दिया हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। तो यहाँ पे सारी डिटेल आपका आ जाता है। लेकिन फ्रेंड यहाँ पे आपको देखना है कि आपका एक्टिव दिखा रहा है या डीएक्टिव दिखा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका नेम आ जाएगा, सारा डिटेल आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक्टिव या इनएक्टिव। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है एक्टिव। एक्टिव अगर यहाँ पे इनएक्टिव लिखा रहेगा तो आप ये समझ लीजिए कि आपको pm Kisan Samman Nidhi Yojana पोर्टल से रिमूव कर दिया गया है, मतलब अब आपको pm Kisan Samman Nidhi Yojana का लाभ नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे फ्रेंड एक्टिव हमारा दिखा रहा है, इसका मतलब हम एक्टिव हैं, हमें पैसा मिलेगा, pm Kisan Samman Nidhi Yojana का लाभ मिलेगा। यहाँ पे आप जरूर चेक कर लीजिएगा कि कहीं आपका इनएक्टिव तो नहीं दिखा रहा है। अगर इनएक्टिव दिखा रहा है तो आप ये समझ लीजिए कि आपको रिमूव कर दिया गया है pm Kisan Samman Nidhi Yojana पोर्टल से। तो फ्रेंड वहां पे आपने देखा होगा कि पहले ग्यारह करोड़ किसानों को लाभ मिल रहा था, लेकिन वहां पे अब नौ करोड़ संतानवे लाख किसानों को ही केवल लाभ मिल रहा है। मतलब इसका मतलब जो बीच का गैप है उन किसानों को रिमूव तो किया गया है, तभी तो वहां पे कम हुए हैं। तो फ्रेंड इस तरह से आप जरूर चेक कर लीजिएगा कि एक्टिव आपका दिखा रहा है या इनएक्टिव है। तो फ्रेंड ये रही छोटी सी वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।